Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे ही कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उनके मन में बहुत ज़्यादा ये उत्सुकता होती है जानने की कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की। तो कुछ ऐसे symptoms हैं जो लड़का होने के टाइम पर ही महिला में नज़र आते हैं, जो बहुत ज़्यादा प्रचलित हैं और काफ़ी हद तक ये सही भी साबित होते हैं। ये सारे लक्षण अगर आप में नज़र आते हैं तो इससे आप नाइन्टी नाइन परसेंट तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। तो चलिए जानते हैं कौन कौन से वो लक्षण है। उससे पहले अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए जानते हैं पहले लक्षण के बारे में। तो माना जाता है कि जिन प्रेग्नेंट महिलाओं को pregnancy के दौरान बहुत ज़्यादा छाछ पीना पसंद आता है और उनको दही बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, तो ऐसे में माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं अगर उनको दूध की स्मेल बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, दूध पीना उतना पसंद उनको नहीं आता है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि जिन महिलाओं को pregnancy के दौरान बिल्कुल भी लहसुन अदरक की महक हो गई, छौंक लगने की महक हो गई, पसंद नहीं आ रही है, बहुत ज़्यादा उसकी स्ट्रॉन्ग स्मेल आ रही है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि जिन महिलाओं को pregnancy के दौरान बहुत ज़्यादा मूड स्विंग हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनको चिड़चिड़ापन सा रहता है, बहुत ज़्यादा उनको गुस्सा आ रहा है pregnancy के दौरान, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy के शुरुआत से ही महिला के ब्रेस्ट में अगर बदलाव नजर आता है, यानी कि दायां स्तन बायां स्तन के मुकाबले बड़ा नजर आने लगता है और साथ ही निप्पल का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि गर्भ में लड़का पल रहा है। वहीं अगर ब्रेस्ट में उनको दर्द महसूस होता है, छूने से दबाने से उनको चुभन महसूस होता है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि जिन महिलाओं के एड़ियों में बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या हो रही है, pregnancy के दौरान उनके एड़ियों में दर्द बना रहता है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि जिन महिलाओं को pregnancy के दौरान पूरे pregnancy में अगर सिर दर्द की समस्या बनी रहती है, तो ऐसे में भी गर्भ में लड़का होता है। वहीं अगर जिन महिलाओं को कमर में दर्द की समस्या रहती है, पेट के निचले हिस्से में दर्द बना रहता है, नाभि में खिंचाव बना रहता है, तो ऐसे में भी गर्भ में लड़का होने के लक्षण माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि जिन महिलाओं को pregnancy के दौरान उनके आंखों का जो कलर है वो चेंज नजर आता है, यानी कि उनकी आंखों का जो कलर है हल्के पीले रंग का नजर आने लगता है। वहीं अगर उनके नाखून का कलर भी चेंज हो गया है, नाखून का जो कलर है वो भी अगर पीले रंग का नजर आने लगा है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि गर्भ में लड़का पल रहा है। वहीं अगर नाखून बहुत ज़्यादा बढ़ते हैं, साथ ही बहुत ज़्यादा टूटते भी हैं, तो ये लड़का होने के लक्षण माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर महिला के पूरे बॉडी पर अनचाहे बालों में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो रही है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है।
नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर pregnancy के दौरान महिला के यूरिन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क येलो कलर का आता है तो ऐसे में भी garbh me ladka hone ke lakshan माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ लक्षण जो अगर महिला में नजर आते हैं तो इसे काफ़ी हद तक अनुमान लगाया जा सकता है कि उनके garbh में एक लड़का पल रहा है। वीडियो बनाने का उद्देश्य लड़का लड़की में भेदभाव करना नहीं है, बस आपके मन की उत्सुकता को दूर करने के लिए बनाया गया है। तो आप भी बस वीडियो को मनोरंजन के तौर पर देखें, इसे हंड्रेड परसेंट श्योर ना माने। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।